हमारे साथ पद्मा प्रिया हैं और ये हैदराबाद से आई हैं और मुजफ्फरपुर शेल्टर होम मामले में कशिश ने जिस तरीके से काम किया है, किस उसके रिसोर्स क्या थे, किस स्टोरी को कैसे उन्होंने आगे बढ़ाया, इस पर ये स्टोरी करने के लिए आए हैं। और हम बात करते हैं कि कशिश एक रीजनल चैनल है, बिहार का, बिहार और झारखंड का चैनल है। ये काफ़ी एक लगभग एक वर्ष होने को है इस घटना को लेकर, काफ़ी उस पर इन्होंने रिसर्च भी किया और उस रिसर्च को के आधार पर ये हमारे चैनल में आए हैं। आपको ये कैसे ये आइडेंटिफाई कर सकें कि इसमें इस पूरी स्टोरी को लेकर कशिश की बड़ी भूमिका है, उन्होंने इस स्टोरी को एक्सपोज किया है?
जी, तो पहले जब ये स्टोरी ब्रेक हुआ था इंग्लिश मीडिया में, तब मैं फॉलो कर रही थी, लेकिन मुझे कहीं पे लगा कि ये पहले रीजनल मीडिया ने ही ब्रेक किया होगा। तो और मैं बहुत रीजनल मीडिया को बहुत मानने वाली हूँ, क्योंकि मैंने उन फर्स्ट हैंड देखा है वो कितना अच्छा रिपोर्टिंग करती है। तो जब मैंने फिर इस बार मैंने जब गूगल में सर्च करना किया, मैंने हिंदी में किया इस बार, तो आपके काफ़ी सारे लिंक्स आने लगे और बहुत पहले से आने लगे, ना कि I think national media दो महीने बाद रिपोर्ट करना शुरू किया और आपके स्टोरीज उसके पहले आने आ, थे। तो इस तरह मुझे पता चला कशिश न्यूज़ के बारे में।
आप किस लाइन पे स्टोरी करने जा रही हैं? जैसे आपने तमाम लोगों से बात कर रहे हैं, आप किस लाइन पे स्टोरी को आगे बढ़ा रही हैं?
जी। जी, तो मेरा एक हमारा एक डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है सुनो इंडिया, और हम ऑडियो जर्नलिज्म करते हैं, जैसे मतलब पॉडकास्ट करते हैं, इसको पॉडकास्ट बोलते हैं, मतलब ये ऑन डिमांड रेडियो के तरह है। आ, और ये अभी एक नया मीडियम है जो भी इंडिया में थोड़ा बढ़ रहा है। आम, तो इसके अभी हम ये करने वाले हैं कि अगले महीने से लगातार हम छः महीने तक सिर्फ एक ही इश्यू को लेके इसके ऊपर हम डिटेल्ड रिपोर्टिंग करेंगे। तो, तो
चलिए, हमारे साथ प्रिया हैं थी और उन्होंने अपनी बातों को रखा कि एक पत्रकार एक दूसरे पत्रकार के किए हुए कामों पर को आगे बढ़ाना, क्योंकि देखिए हमें भी ये लगता है कि हमने जो स्टोरी की थी वो इस स्टोरी को आगे बढ़ाए जाने की ज़रूरत है। लीगल प्रोसेस चल रहे हैं, इसमें जो लोग शामिल हैं उन्हें सज़ा हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसके इंसाइट भी काफ़ी स्टोरी अभी भी है जिस पर काम करने की ज़रूरत है। और प्रिया हैदराबाद से आई हैं, अपने तरीके से इस स्टोरी को देख रही हैं। इनसे बात करने के बाद हमें भी कई तरह के आइडियाज़ आए हैं कि आखिर बच्चों को जो एक प्रोसेस है कि जिस तरीके से शेल्टर होम में रखा जाए, वो शेल्टर होम किस तरीके से होना चाहिए, क्योंकि बिहार का अनुभव तो यही रहा कि शेल्टर होम कहीं न कहीं पूरी तौर पे उस वो शेल्टर होम मत कहिए, एकदम यातना गृह आप कह सकते हो। ये मेरा अनुभव रहा पूरे रिपोर्टिंग के दौरान। तो प्रिया इस स्टोरी, इस पूरे यातना गृह के स्टोरी को आगे बढ़ाना चाह रही है कि इसको, इसका एक क्या मॉडल खड़ा किया जाए, क्योंकि टिस के रिपोर्ट को पर भी अगर गौर गौर आप करें तो कोई अल्टरनेटिव उन्होंने नहीं दिया। तो प्रिया, ये आपको लगता है कि इसका अल्टरनेटिव क्या हो सकता है? आप इस पर लगातार कई राज्यों में भी इस पर आप काम करने जा रही हैं, क्या अल्टरनेटिव हो सकता है?
जी। देखिए, थोड़े थोड़े मॉडल्स हैं जो काम कर रहे हैं, जैसे फॉस्टर केयर हो आ, ना या फैमिली टाइप इंस्टीट्यूशन सेटअप किया जा सकता है, जहाँ पे जैसे अभी एक फैमिली उसको एक बच्चे को अपने पास रख सकता है, फॉस्टर अडॉप्ट नहीं करना, don't have to adopt, but उनको फॉस्टर केयर में रख के उनका देखभाल किया जा सकता है। एक और है कि या तो इसका मतलब मॉनिटरिंग ही इतना स्ट्रिक्ट कर दें कि जैसे शमा जी बता रहे थे कि मैं इनको स्टेट का चिल्ड्रन बताइए, ये टेक्निकली स्टेट के रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हर एक स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके जो ये जो बच्चे हैं। तो मेरा कोशिश ये है कि सिर्फ प्रॉब्लम का ही ना बात करूँ, बट सॉल्यूशंस भी जो है एग्जिस्टिंग जो काम कर रहे हैं उसको भी इस सीरीज़ के दौरान मैं बाहर लाऊं। और मुझे लगता है हमारे अंदर ही है सॉल्यूशंस, बस हम इसके बारे में सोचना चाहिए। और ये ये प्रॉब्लम है, हम सोचते नहीं हैं इन बच्चों के बारे में।
चलिए प्रिया जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हैदराबाद से पटना आकर उस स्टोरी पर काम कर रहे हैं। और हमारी भी ये कोशिश है कि प्रॉब्लम क्या था, ये इन चीज़ों को हमने रखा, लड़कियों के साथ क्या किस तरीके से यातना उन्हें दी गई, इस पर भी हम लोगों ने काम किया। लेकिन इस विकल्प क्या है सोसाइटी के सामने? इस तरह की बच्चियाँ जो कहीं ना कहीं विक्षिप्त रहती हैं या फिर मानसिक रूप से कमज़ोर रहती हैं, या ऐसी बच्चियाँ जिनके माँ पिता नहीं हैं, उन बच्चियों को रखा जाता है। इस तो उस उसमें इस तरह के खतरा उत्पन्न हो रहा है और ये दिख भी रहा है। लेकिन इसका बेहतर विकल्प क्या हो सकता है? जैसे प्रिया ने खुद सुझाव दी कि परिवार के अंदर भी इस तरह की ट्रेजिडी होते रहते हैं और फिर भी बच्चे एक ज्वाइंट फैमिली में अपने आप को उसी सुरक्षा के घेरे में वो बढ़ते हैं, पलते हैं और फिर बाहर निकलते हैं, अपनी दुनिया अपने तरीके से जीते हैं। तो ये एक कंसेप्ट क्या हो सकता है भारतीय सामाजिक परिवेश में? हमें लगता है कि आगे आने वाले समय में हम लोग कशिश की पूरी टीम इस तरह के स्टोरी पर भी आ, काम करने की कोशिश करेंगे कि एक शेल्टर होम का आपराधिक घटनाएं घटी, कार्रवाई तो हो गई, लेकिन सोसाइटी के सामने अगर इस तरह की बच्चियां अगर फिर से सामने आए, या अभी भी कई बच्चियां इस तरह के शेल्टर होम में रह रहे हैं, उन्हें बेहतर एजुकेशन या बेहतर तरीके से उनका परवरिश क्या हो, इस पर कैसे काम किया जा सकता है। हमारी ये इस खबर की दूसरी कड़ी जो आगे बढ़ेगी, जिसमें प्रिया की इस बातों से हमें काफ़ी प्रेरणा मिली है कि इनको आगे बढ़ाया जा सकता है। कैमरामैन सुनील के साथ संतोष, KASHISH NEWS, पटना।